लोकसभा चुनाव 2024 अपने परवान चढ़ चुका है। बात कर ले गुरुग्राम लोकसभा चुनाव की तो यहाँ अब चुनाव प्रचार तेज हो गया है और मुख्य मुख्य मुकाबला कांग्रेस प्रत्याशी RAJBABBAR और भाजपा प्रत्याशी RAOINDERJEET सिंह के बीच माना जा रहा है। लगातार RAJBABBAR जो है चुनाव प्रचार कर रहे हैं अहीरवाल क्षेत्र में, वो लगातार rewari और बावल के दौरे कर रहे हैं और बावल में मोर्चा संभाला हुआ है पूर्व मंत्री डॉक्टर एम एल RANGA ने। अब क्या नई रणनीति पर काम हो रहा है, सीधा एम एल RANGA से जानते हैं, क्योंकि चुनाव प्रचार अपने अंतिम चरण में धीरे-धीरे पहुंच रहा है और ऐसे में चुनाव प्रचार को तूफानी बनाना कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए बड़ी चुनौती है, क्योंकि RAOINDERJEET सिंह लगातार यहां से भाजपा की टिकट पर दो बार जीतते रहे हैं, तीसरी बार मैदान में है। तो राव का जिस तरीके से बड़ा वोट बैंक है उसको कैसे चुनौती दे पाएंगे, उसी को लेकर के जानेंगे डॉक्टर एम एल RANGA से, क्योंकि बावल में JAAT बाहुल्य है और तमाम यानी कि वोटों की संख्या, पंजाबियों की संख्या भी अच्छी खासी है, तो उसी पे बातचीत करेंगे। RANGA साहब, राव कितनी बड़ी चुनौती है और कौन-कौन से बड़े नेता आपके अब मैदान में उतर रहे हैं?
हमारा चुनाव प्रचार बहुत ज़्यादा गति पकड़ चुका है और सब लोग मेहनत कर रहे हैं। बावड़ चौरासी सारी लगी हुई है और कल एक बजे जो हमारे गुर्जर समाज के जो मसीहा है और जो नेता है, किसान नेता सचिन पायलट जी कसोला चौक पे आ रहे हैं, उनके साथ RAJBABBAR जी होंगे और उनके साथ कैप्टन अजय सिंह YADAV और हमारे चिरंजीवी विधायक और कई नेता उनके साथ आ रहे हैं और वो सब RAJBABBAR जी के चुनाव को गति देने के लिए आ रहे हैं। और कई दिन से लगातार हमें टीम बना रखी है, बावड़ चौरासी में जा रही है और माहौल ऐसा हो गया कि ऐसा लग रहा है कि एक तरफा सा माहौल है। उनके बेटे वो प्रोग्राम दे रहे हैं परसों, उनकी बेटी पर अगले दिन आ रही है, हर गांव में जाएंगे और एक दिन RAJBABBAR जी पूरे बावड़ में और लगाएंगे। हम ये चाह रहे हैं जहां से जो डिमांड आती है, उनकी बेटी बहुत ही कर्मठ है, वो भी हर गांव में जा रही है। बावड़ में शाम के टाइम हर वार्डों में उनकी बेटी का हमने कार्यक्रम रखा है।
नहीं, सवाल ये है बावल क्यों इतनी बड़ी चुनौती हो गया? पिछले दिनों आपने बुलाया, कार्यालय को उद्घाटन करा बावल के तमाम सुल्का के अंदर और जगह rewari भी किया, लेकिन लगातार बावल को टारगेट करना क्यों वजह है?
देखिए, बावड़ में क्या है कि कांग्रेस का पीछे एमपी का उम्मीदवार था, वो बहुत पीछे रहे थे, लेकिन RAJBABBAR जी के आने के बाद एक ऐसा तूफान सा आ गया, कार्यालय में भीड़, हर कार्यक्रमों में भीड़, रात को बारह-बारह बजे तक एक-एक हजार लोग इंतजार करते हैं। तो इसी इससे एक उत्साह भारी आ गया। अब हमने उनके बेटे के कार्यक्रम हर गांव में रखे जहां उत्साह है, उनकी बेटिया के कार्यक्रम पूरे बावल के अंदर रात को जितने वार्ड हैं उनकी बिटिया आ रही है और RAJBABBAR जी एक दिन हमें और दे रहे हैं। उस दिन जो मेन मेन बड़े गांव है उनको हम कवर करवा लेंगे। जहां भी जाते हैं RAJBABBAR जी का एक ही बात है कि मैं यहाँ रहने के लिए आया हूं और मैंने पांच बार एमपी रह चुका हूं, मैं कभी सरकारी बंगले में नहीं रहा, सरकारी कोठी में नहीं रहा और अब मेरा मन यह है कि गुड़गांव में मकान बनाकर रहूंगा और आपके बीच में सुख दुख में लगातार आता रहूंगा। आपको ये पता लगेगा कि RAJBABBAR जी हमारे दिलों में रहते हैं। तो उनका इस कहने से बहुत ज्यादा प्रभाव हुआ।
नहीं, एक, एक सवाल ये है, सचिन पायलट कितना आपका फायदा कर पाएंगे?
देखिए, हमारे पास कम से कम हमारे पास अठतीस हजार के करीब गुर्जर समाजों के वोट है और उन्होंने वो इसको अपना मानते हैं मसीहा और है भी किसानों के नेता, है भी किसानों के, गरीबों के, किसानों के। और आज के दिन पूरे हिंदुस्तान में एक चेहरा है कि भी सचिन पायलट पूरे गुर्जर समाज की आन बान शान है। तो उसको सुनने के लिए हमने इतना बड़ा पंडाल लगाया है, वहां आप कल देखना कितनी भीड़ होगी। हर गांव से लोग अपने आप, महिलाओं में इतना, इतना उत्साह है उनको सुनने के लिए।
आप, आप बार बार कह रहे हैं कि बब्बर यहाँ मकान बनाएंगे, जैसे कैप्टन अजय सिंह YADAV ने कहा कि बब्बर का चुनाव नहीं है, rewari के अंदर आप गारंटी मांगते हैं तो मेरा घर है, लोग मेरे घर को जानते हैं, तो बावल में आप क्यों नहीं गारंटी देते कि एमएल RANGA का क्षेत्र है, एमएल RANGA का परिवार है, लोग जो मानना चाहते हैं, काम करवाना चाहते हैं।
देखिए, आज, आज जो हम लोग गांव में घूम रहे हैं वो बब्बर साहब को एक दिन देख लेंगे, दो दिन देख लेंगे, लेकिन वो तो ये मान रहे हैं, हम कहते हैं कि आप हमें RAJBABBAR मानो, हम आपके में बीच में बैठ करके हम मिलवाएंगे, हम काम करवाया करेंगे। और लोगों को विश्वास हो रहा है, क्यों कि आसानी से उनसे मिला जा सकता है, वो कोई राजमहल में नहीं रहते।
लेकिन आप भूल जाते हैं, आप भूल जाते हैं बावल खोल ये कहेंगे RAOINDERJEET सिंह का गढ़ है, बड़ी चुनौती है आप लोगों के लिए।
आज हमारे खोड़ में ही कार्यक्रम है और अगला कार्यक्रम RAJBABBAR का केवल और केवल खोड़ के गांव में है। हमने अपना कुंड भी कार्यालय खोल दिया और अपना यहाँ खोड़ में भी कार्यालय खोल दिया, हमने खोरी अड्डे पे कार्यालय खोल दिया और वहां दो दो सौ जवान बैठे हैं। यूथ सुबह निकलते हैं, लवली YADAV जी है, वो सुबह निकलते हैं यूथ की टीम को लेकर के, हर गांव में जा रहे हैं। तो हम ये सोचते हैं हर व्यक्ति से मिलेंगे।
RANGA साहब, एक और बड़ा सवाल, अभी दो दिन पहले rewari के अंदर बहुत सारे प्रोग्राम थे, RAJBABBAR आए थे, वार्डों के अंदर अच्छी खासी भीड़ थी, लेकिन एक सवाल बार बार उठ रहा है, जो लोग सेल्फी खिंचवा रहे हैं, जो लोग भीड़ में, जैसे उस दिन हुड्डा साहब आए थे, देखा होगा पूरा मंच घेर लिया, तमाम लोग सेल्फी के लिए लगे हुए, क्या वो वोटों में कन्वर्ट भी हो पाएगा? सिर्फ सेल्फी तक तो नहीं रह जाएंगे, कहीं बड़ी चूक ओवर कॉन्फिडेंस में कांग्रेस रह जाए।
देखिए, एक नौजवानों में एक करेज है, एक उत्साह है। तो जिस नौजवान ने उनके साथ फोटो ले ली, वोट बाहर नहीं जा सकता, वो मन में बैठा लिया उन्होंने। यानी इतना तो को, कभी कोई भी नहीं करता, वो तो छोटे छोटे बच्चों को गोदी में उठा लेते हैं। अब बताओ गोदी में कोई उठाया किसी ने आज तक? लेकिन वो इतना प्यार देते हैं, उनके प्यार को देख करके, उनके विचारों को सुन करके लोग अभिभूत हो जाते हैं, प्रसन्न हो जाते हैं, लोग मानते हैं कि भी ऐसा नेता हमारे बीच में। पूरा पंजाबी समुदाय एक हो चुका है।
कल RAOINDERJEET जी कह रहे थे, बोलो हमने बहुत विकास कराया हमारी पार्टी ने, अकल के अंधों को नहीं दिखता है, जिनको दिमाग है वो दिखेगा, जिनको अकल है। तो क्या लगता है विकास के आपको दिखता है राव के बयान को लेकर?
विकास तो धरातल पर दिखना चाहिए है। अगर कोई देखिए विकास की ये बात होती है कि आपने यानी कोई नौकरी के लिए कानून बनाया हो, गरीबी के लिए कोई कानून बनाया हो, भ्रष्टाचार समाप्त करने के लिए, जब पार्टी ने कहा था पंद्रह पंद्रह लाख खाते में आएंगे, एक चवन्नी भी नहीं आई। आपने ओल्ड पेंशन स्कीम बंद कर दी, पेंशन स्कीम ही बंद कर दी। पहले कहते थे पेंशन आ गया, अब तो वो भी बंद कर दी।
अभी मोदी जी के जो बयान आए ना उसको किस तरीके से देखते हैं? कल वो कह रहे थे, बोला अगर आपने इनको जिता दिया तो राम मंदिर पे बुलडोजर फिरा देंगे, धारा 370 हटा देंगे, तमाम चीजें। जिस तरीके से मोदी जी का बयान आ रहे हैं, किस तरीके से आप?
देखिए मोदी जी ने तो राम मंदिर आज बनाया है, हमारे लोगों के दिलों में और हमारे हर गांव में राम मंदिर बना हुआ है। वो यानी 500 सालों से, हजार सालों से हमारे दादा परदादा बुजुर्ग उठते ही राम राम करते थे, सारी दुनिया राम राम करती थी। यानी फौज में भी अगर अफसर को एक सिपाही भी सलूट करता है तो कहेगा राम राम साहब, ये है जज्बा। तो, तो राम तो शुरू से है, अब नई बात थोड़ी है। दूसरा, एक 400 की बात क्यों करते हैं? ये संविधान बदलने की बात आ रही थी, आज लोग चेतना में आ गए। अगर इनकी मेजोरिटी आ गई तो ये संविधान बदलेंगे। बाबा साहब अंबेडकर के संविधान को सबने कहा है, चाहे एससी हो, बीसी हो, कर समाज के लोग उस संविधान को नहीं बदलने देंगे। इसलिए इस बात को लेकर के लामबंद हो चुके हैं, एक हो चुके हैं।
तो गुस्सा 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 पिछड़े वर्ग में लोगों के है, पिछड़े वर्ग के लोगों में।
पिछड़े वर्ग में एससी में आरक्षण सबके लिए है। इन्होंने तो ये कहा कि हम आरक्षण को नहीं होने देंगे, संविधान को, को जरूरत ही नहीं है। संविधान बाबा साहब ने बनाया है, पूरे देश के हित के लिए बनाया है। संविधान के अनुसार चलना हमारा धर्म है और हम आज संविधान के सहारे जिंदा हैं। जो कुछ है संविधान की वजह से।
आपको लगता है, आपको लगता है अग्निवीर बड़ा मुद्दा हमारे अहीरवाल क्षेत्र के लिए?
हमारे RAJBABBAR जी ने और हमारे कांग्रेसी नेताओं ने कह दिया, पहले दिन अग्निवीर योजना को समाप्त कर देंगे।
और
अहीर रेजिमेंट RAJBABBAR जी ने तो ये कहा है, जिस दिन संसद में जाऊंगा अहीर रेजिमेंट की टोपी पहन करके जाऊंगा, पहला आदमी होऊंगा। तो वो तो इस इलाके की बात को उठा रहे हैं।
चलिए चलिए सचिन पायलट को आप बुला रहे हैं, आपको लगता है अभी और नेताओं की जरूरत है? RAHULGANDHI, प्रियंका गांधी, खड़गे, सोनिया गांधी, किसी और को आना चाहिए गुरुग्राम लोकसभा क्षेत्र में? एक बड़ी विशाल रैली जिस तरीके से अन्य जगह हो रही है।
हमारे बड़े नेताओं ने कार्यक्रम बनाया हुआ है। प्रियंका गांधी जी के दो दिन के कार्यक्रम है, राहुल जी के भी, खड़गे साहब के भी, उनके कार्यक्रम है, बनेंगे और उनके भी लोग सब विचार सुनेंगे। तो मैं समझता हूं कि इस बार भारतीय जनता पार्टी को भगाना और कांग्रेस को लाना, ये सबका उद्देश्य है, पूरे देशवासियों का उद्देश्य।
RANGA साहब, आपकी आवाज़ बड़ी बुलंद है, बड़े कॉन्फिडेंस में नहीं है, कहीं ओवर कॉन्फिडेंस में हो जाए कि कांग्रेस आ रही है, अब हम मोदी जी का सफाया कर रहे हैं।
मैं नहीं कह रहा, मैं नहीं कह रहा, लोगों की आवाज कह रहा हूं मैं, लोगों की आवाज आ रही है।
नहीं, आपकी भी आवाज़, आपकी भी आवाज़ बड़ी बुलंद हो रही है, मैं देख रहा हूँ आपके चमक आ रही है, बब्बर को लेकर के आपके चमक आ रही है चेहरे पे।
मैं, मेरी आवाज, मेरी आवाज लोगों की वजह से है। मैं कह रहा हूं कि मेरी चमक लोगों ने दी है, मुझे चमक हल्का वासियों ने दी है, जनता ने दी है चमक।
तो आप कितने बजे प्रचार में निकल जाते हैं, कब रात में घुसते हैं?
मैं सुबह निकलता हूं आठ बजे, रात को ग्यारह बजे तक आता हूं मैं, और फिर तैयारियां लग जाती है। हमारी बाइक की गाड़ी आगे आगे जाती है, गांव में जाते हैं और टीम बनी हुई है हर समाज की। हमारे चौरासी में पूरे JAAT समाज की टीम है, पांच पांच गाड़ियां लेकर निकल रहे हैं, गुर्जर समाज की टीम है।
कहीं ऐसा तो नहीं है आला कमान का डर है आपके अंदर कि आगे विधानसभा की टिकट चाहिए, जो परफॉर्मेंस नहीं दिखाएगा वो मात खा जाएगा, क्योंकि बाबरिया जी ने एक लेटर जारी कर दिया है कि समझ जाओ अगर टिकट चाहिए तो आपको।
तो परफॉर्म ये देखिए, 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 वो टिकटें मिलना ना मिलना आगे की बात है। आज हमारा धर्म है, जो कांग्रेस का कैंडिडेट है उसको जिताना हम अपना धर्म मान रहे हैं। वो संसद में जाएगा, वो संसद में संसद में जाएगा, पार्टी मजबूत होगी, चाहे टिकट मिले ना मिले, भाई पार्टी के लिए काम करेंगे। अगर सत्ता में पार्टी स्टेट में आ गई तो हम अपने आप मुख्यमंत्री।
नहीं, आप जैसे मीडिया को फेस करते हैं, बाकी और एक दर्जन लोग वह दावेदार है, क्यों मीडिया से दूरी बनाए हुए जवाब नहीं दे पाते कि वो कार्यक्रम कर रहे हैं, जा रहे हैं वो किस तरीके से, या गुपचुप प्रचार कर रहे हैं या सिर्फ
देखिए, मैं, मैं नहीं, गुपचुप क्यों, हम तो प्रचार गुपचुप कभी नहीं होता, माइक से होता है।
नहीं, आप फेस करते हो कैमरा, बार बार आप कैमरे के सामने आते हो या नंबर बनाने के लिए आते हो, बाकी आप दिखा रहे हो।
हम इसलिए आप देखिए, हम नंबर क्यों बढ़ाएंगे, हम तो देहात के और फीड दे रहा हूं मैं आपको, मैं आपको पूरे HARYANA की फीडबैक दे रहा हूं। लोग टेलीफोन आते हैं, लोग बताते हैं, वो कहते हैं कि भी सत्ता परिवर्तन हो रहा है, तो इसलिए कोई हमें आगे की कोई चिंता नहीं है, कोई टिकट दे ना दे, हमने तो पार्टी को मजबूत करना है और आगे पार्टी सत्ता में आएगी तो हम समझेंगे हम सत्ता में आ गए।
तो ये है एमएल RANGA, जिन्हों को कहें एक जुनून चढ़ा हुआ है और इस बार मान लिया है कि पार्टी बदलाव करेगी। किस तरीके से जनता जो है RAJBABBAR को जिताने के लिए लगी हुई है। और कहें कि डॉक्टर एमएल RANGA जी ने भी अपना दिन रात एक किया हुआ है, कहीं ना कहीं बदलाव की बयार है जिसको लेकर के उत्साहित नजर आ रहे हैं। और सचिन पायलट यहाँ पर आ रहे हैं कल 19 तारीख को, और उसके बाद लगातार कार्यक्रम होंगे, बड़े नेता भी आएंगे। लेकिन सवाल ये है, क्या जो भीड़ आ रही है वोटों में कन्वर्ट कर पाएंगे? फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन पंकज के साथ MOHANLAL, HR NEWS, rewari.